Hello guys, welcome back to the study. और आज के क्लास में हम लोग करने वाले हैं Math के कुछ इंपॉर्टेंट से क्वेश्चन जो कि आपको एयरफोर्स ले लो एग्जाम, वाई ग्रुप हो गया, नेवी का हो गया, एम आर का एग्जाम हो गया, या फिर आपको कोस्ट गार्ड का जो हो गया, डी बी हो गया, जी डी हो गया, इसके अलावा यांत्रिक का जो भी फेज वन में जिस तरीके के Math के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सिंपली कहा जाए कि जितने भी कॉम्पिटेटिव लेवल के क्वेश्चन है इसमें मैंने कवर किया है। और हाँ, टोटल दस क्वेश्चन है और लास्ट में आपको बताने कि टोटल आपने कितने सही किए। बट Math के क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले the question of the day मैं आपसे पूछना चाहूंगा, जी के का क्वेश्चन है, बोलो कि Math में जी के कहाँ से घुसा दिया, बट एक क्वेश्चन है लेकिन जो आप सभी इसका कमेंट करोगे जिसको आंसर पता है, ठीक है, और इसकी आंसर मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो देखो यहाँ पे मैं देखना चाहता हूँ कितने बच्चे एक्टिव है और कौन सीरियसली पढ़ना, जिनको मतलब पढ़ रहे हैं अभी भी, ठीक है ना, इसलिए क्वेश्चन पूछा मैंने। भारत का सबसे चौड़ा नदी कौन सा है, मतलब भारत की सबसे जो है चौड़ी नदी। ध्यान देना यहाँ पे लंबी और चौड़ी दोनों में अंतर होता है, ठीक है, और इसका आंसर जो है हम लोग लास्ट में करेंगे, बट इसको स्टार्ट करते हैं हम। स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आप एयरफोर्स एक्स वाई के लिए अनअकैडमी पे एक बैच लॉन्च हुई है, तो ये जो है गरुड़ बैच, ठीक है। अब जरूरी नहीं है कि आप सारे बैचेज में पैसे देकर ही पढ़ो, बहुत सारी अनअकैडमी पे स्पेशल बैचेज भी हैं। यहाँ पे मैंने आपको बता दिया, अगर पे करके आप पढ़ना चाहते हो तो गरुड़ बैच जो है अनअकैडमी पे लॉन्च हुई है, इस बैच का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और एन डी ए के लिए भी लॉन्च हुई है बैच पैंथर, ठीक है ना, और इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। तो एक चीज ध्यान देना, यहाँ पे बहुत सारी फ्री की स्पेशल क्लासेस है। शुरू में क्या करो, पैसे खर्च मत करो, जाके पहले स्पेशल क्लासेस कर लो और referral code A to Z study कर लेना, आपको फ्री में रेफरल क्लासेस देखने के लिए मिल जाएगी। अगर क्लासेस आपको पसंद आ गई, आपको लग रहा है कि नहीं भाई एग्जाम क्रैक करने लायक है, तो फिर जाके आप क्लासेस का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, ठीक है। ये रेफरल कोड यूज कर लेना, आपको बहुत सारा फायदा मिलेगा। न्यू अकाउंट बना रहे हो ए टू जेड स्टडी का, तो बहुत सारी फ्री में आपको स्पेशल क्लासेस मिलेगी, टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा सब्सक्रिप्शन के टाइम पे, ये सभी चीजें आपको बेनिफिट मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज को ध्यान में रखते हुए एक चीज ध्यान दो, जब भी आप मान लो सब्सक्रिप्शन लेते हो ना, तो आपको शुरू में फी कुछ ऐसा दिखेगा, वन मंथ का ऐसा दिखेगा, थ्री मंथ्स का ऐसा दिखेगा, बट देखो जैसे ही नीचे लिखा हुआ है ना have a referral code, तो यहाँ पे ये ऊपर में देखो जैसे ए टू जेड स्टडी लिखा हुआ है, वैसे अगर आप नीचे फिल कर देते हो, ठीक है, तो जाके देखो यहाँ पे मैंने फिल कर दिया टू जेड स्टडी, तब जाके सारी फी देखो स्ट्रक्चर में क्या हो गया, सारे फी में डिस्काउंट मिल गया हमें टेन परसेंट का। तो इस तरीके से आप ए टू जेड स्टडी का रेफरल कोड यूज करके हर जगह मतलब बेनिफिट ही बेनिफिट में मिलेगा आपको अनअकैडमी पे, फ्री में स्पेशल क्लासेस मिलेंगी, क्विजेस कर सकते हो। और हाँ गाइस, एक इंपॉर्टेंट बात मैं बताना भूल गया था, डेली साथ में टेलीग्राम चैनल पे एक्टिव रहना, क्योंकि मैं टेलीग्राम पे ना आ, क्या करता हूँ, अनअकैडमी की लिंक शेयर करता हूँ, क्विज कराता हूँ जो कि फ्री में होती है, ठीक है ना, जो कि किसी भी टाइप की पैसे नहीं लगते हैं। उस कोड को यूज करके आप क्विज में इंटर कर सकते हो, क्विज ज्वाइन कर सकते हो और बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर दो फ्री ऑफ कॉस्ट, और अपनी practice को बूस्ट करो, अपनी प्रिपरेशन को जो है ना तैयारी को बूस्ट कर सकते हो। तो फर्स्ट क्वेश्चन के आज के Math के क्लास के हमारा, The price of rice has increased by sixty percent, ठीक है ना, सिक्सटी परसेंट इंक्रीज हो रहा है चावल की कीमत, ठीक है ना, चावल है उसकी कीमत जो है सिक्सटी परसेंट बढ़ जा रही है। देखो फिर वास्तविक मूल्य को पुनः लाने के लिए क्रय क्रय में नई कीमत में गिरावट की जानी चाहिए। देखो बोल रहा है क्वेश्चन, कहने का मतलब एक चावल है मान लो, ठीक है ना, मान लो पहले कैसे भी होगा सौ रुपए केजी है, मान लो सौ रुपए में एक केजी मिल जाता है, फिर वो सिक्सटी परसेंट बढ़ गया उसकी कीमत, तो कितना हो जाएगा, सौ में सिक्सटी परसेंट बढ़ाएंगे तो वन सिक्सटी वन सिक्सटी रुपया हो गई मतलब पर केजी, यही है ना। ये इसका क्या था one sixty hundred rupees per K G पहले था और सिक्सटी परसेंट बढ़ा तो हमारा वन सिक्सटी रुपीज पर केजी हो गया। अब बोल रहे हैं ना कि अगर हम वापस इसको हम वापस उसी रेट में लाना चाहते हैं सौ रुपए पर केजी के हिसाब से, कि मतलब एक केजी जो है सौ रुपए में मिल जाए, तो बताओ कितना प्रतिशत कम करना होगा। तो एक सौ साठ में कितना परसेंट कम करोगे तो वापस सौ आएगा। बताओ साठ रुपए कम करोगे तो साठ रुपया जो है एक सौ साठ का कितना परसेंट है ये बताओ मुझे। कट गया जीरो जीरो, ठीक है, और ये दो से कटाओ तीन बार में और ये आठ बार में, अब चार दूनी आठ और ये पच्चीस, ये पचहत्तर बटा में दो, ठीक है, पचहत्तर बटा में दो परसेंट। तो अब इसको फ्रैक्शन में चेंज करोगे तो थर्टी सेवन पूर्णांक one by two percent answer आ जाएगा। मतलब इतना प्रतिशत वापस हमें कमी लाना होगा वन सिक्सटी में, ठीक है ना। तो फाइनली आंसर हमारा बी। और ये बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था, इसलिए मैं बहुत ज्यादा डीप में गया नहीं इसका। ये लॉजिकल क्वेश्चन था और इसमें कुछ था नहीं, बट आप भी क्वेश्चन को रोक रोक के मेरे बनाने से पहले सॉल्व करो और आंसर मैच करते जाओ। और आंसर अगर मुझसे पहले ला देते हो बिना बताए, बिना मेरे बताए आंसर आ जाता है तो कमेंट में लिख दिया करो, मुझे पता चल जाएगा कि आप मेरे बिना सॉल्व किए आपने सॉल्व कर लिया है। क्वेश्चन नंबर टू देखो क्या है, एक संख्या में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है तो मूल संख्या को वापस लाने के लिए बढ़ी हुई संख्या में कितने की कमी करनी चाहिए। वही चीज है, देखो मान लो पहले सौ लिखा हुआ था, उसमें हम लोग बीस परसेंट इंक्रीज कर देंगे तो एक सौ बीस हो जाएगा। फिर वापस से सौ लाने के लिए कितना कम करोगे, बीस रुपए कम करेंगे या फिर बीस बीस कम करेंगे तो एक सौ बीस का बीस कितना प्रतिशत हुआ ये बताओ। ये कितना प्रतिशत हुआ, सौ बटा छह प्रतिशत कहो तो पचास बटा तीन प्रतिशत, यही हुआ ना, पचास बटा में तीन प्रतिशत। तो पचास बटा तीन को फ्रैक्शन में चेंज करो तो सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट आ रहा है आपका, जो कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सिंपल सा था, कुछ भी था नहीं इसमें, बस लॉजिक आपको ये लगाना था कि देखो सौ रुपया मान लो है, बीस परसेंट बढ़ाएंगे तो एक सौ बीस रुपया हो जाएगा, तो वापस से सौ करना है हमें तो एक सौ बीस में आप सौ मतलब कमी करोगे ना, आप सौ को तो छोड़ दो, भूल जाओ सौ को, अब एक सौ बीस में कमी करोगे, एक सौ बीस में कितना कम कर रहे हो तो बीस रुपया है, तो कितना प्रतिशत हुआ एक सौ बीस का, वही तो निकालना था, तो आपका आ गया था सोलह पूर्णांक दो बटा तीन कटा वटा के, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गांव में जो था, एक गांव बाढ़ में उसकी बारह परसेंट बकरियों को खो देता है। एक गांव है, ठीक है ना, एक छोटा सा झोपड़ी वाला गांव है, मतलब सारे लोग बकरी पालन करते हैं वहां पे। मान लो वहां पे जितनी भी बकरियां थी उसमें से बारह परसेंट जो है वो नानी घर चल गई पानी में डूब के। कहाँ चल गई भाई, बाढ़ में चली गई नानी के घर पानी में, ठीक है, मतलब बारह परसेंट बकरियां चली गई, ठीक है ना। और फिर बोल रहा है शेष जो है पांच परसेंट बीमार थी, तो बीमारी से मर गई। बहुत सारी देखो बाढ़ आई तो बहुत सारी बीमारी भी लेके आती है, फ्लड आता है तो, ठीक है, खत्म हो गई पांच परसेंट बीमारी से। अब बोल रहा है अभी जो बकरी बची हुई है उसमें से आठ हजार तीन सौ साठ है, तो सबसे स्टार्टिंग में जब बाढ़ नहीं आया था तो उसके पहले कितनी बकरियां थी बताओ। देखो पहले कितनी बकरियां थी हमें पता नहीं है, तो हम मान लेते पहले एक बकरी थी, बाढ़ आया तो उसमें से बारह परसेंट कम हो गई ना, तो सौ में से बारह घटाओ तो कितना प्रतिशत बचेगा, तो अट्ठासी। तो अब बची कितनी, अठासी परसेंट। फिर कितनी पांच परसेंट लॉस हो गई किस चीज में भाई, बीमारी से, तो सौ में से पांच घटाओ पंचानवे परसेंट, ठीक है। तो टोटल अभी कितनी बची है, तो आठ हजार तीन सौ साठ। अब इसको फाइनली सॉल्व कर दो और इसका एक्स का जो वैल्यू आएगा आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ये देखो ग्यारह के टेबल से कटाओ तो आठ बार में कट जाएगा, ये सात छः जीरो इतने बार में कट गया, ठीक है। ये कटाओ इसको आठ नौ बहत्तर और आठ पंच चालीस कट गया, आठ के टेबल से पंचानवे बार में पंचानवे पंचानवे कट गया ये, और एक्स का वैल्यू क्या आ गया, ये दोनों उस साइड जाएगा तो एक पर चार जीरो बैठा देंगे, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, ठीक है ना। हाँ फाइनली दस हजार बकरियां जो थी पहले थी उस गांव में, ठीक है। चलो ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर है। अगर आपका भी है चीज ये चीज तो सही है, नहीं है तो फिर ऑब्वियसली सीख लो। क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है ए जो है परीक्षा में अधिकतम नौ सौ अंकों के साथ बहत्तर परसेंट प्राप्त करता है, ठीक है ना, ठीक है। अब ये क्वेश्चन समझने का तरीका समझो यहाँ पे। अब ऐसा नहीं है कि उसके मार्क्स नौ सौ आए हैं, मैक्सिमम जब लिख दिया ना कि मैक्सिमम नौ सौ, तो मतलब वो पेपर जो था नौ सौ नंबर का था और नौ सौ में वो बहत्तर परसेंट लाया है वो इंसान, ठीक है। फिर बोल रहा है अधिकतम सात सौ अंकों के साथ अन्य परीक्षा में अस्सी परसेंट लाया है, तो मतलब वो सात सौ में अस्सी परसेंट उसका आया है, ठीक है ना। दूसरा इंसान जो है, यदि परिणाम दोनों परीक्षाओं के संयुक्त प्रतिशत पर आधारित होगा तो संयुक्त प्रतिशत क्या है। देखो मैं आपको समझा रहा हूँ, यहाँ पे दो लड़के हैं, ठीक है ना, राम एंड श्याम। एक गया एयरफोर्स का एग्जाम देने, ठीक है, एक गया नेवी का एग्जाम देने। ये एयरफोर्स का एग्जाम जो था नौ सौ नंबर का था, तो वो जो है नौ सौ में बहत्तर परसेंट मार्क्स लेकर आ गया, ठीक है ना। नौ सौ में कितना परसेंट, बहत्तर परसेंट लाया, तो नौ सौ का बहत्तर परसेंट कितना होता है, छह सौ अड़तालीस। तो ये जो है राम छह सौ अड़तालीस नंबर लाया एयरफोर्स के एग्जाम में और पास हो गया। श्याम जो है नेवी के एग्जाम देने गया, इसको मिली कितने, सात सौ नंबर का पेपर था और अस्सी परसेंट वो स्कोर किया, ठीक है। तो उसको टोटल कितना नंबर मिला भाई, पांच सौ साठ नंबर। तो बोल रहा है ये दोनों नंबर्स को अगर हम जोड़ दें तो ये इन दोनों टोटल पेपर जितने नंबर का हुआ था वो कितने परसेंट का है, तो मतलब टोटल पेपर कितने नंबर का हुआ था, पहला नौ सौ हुआ हुआ था और दूसरा सात सौ का, टोटल सोलह सौ नंबर का पेपर हुआ था और दोनों ने मिला के कितने नंबर लाए, छह सौ अड़तालीस प्लस में पांच सौ साठ, ठीक है, तो कितना हो गया बारह सौ आठ। तो ये बारह सौ आठ जो है ये सोलह सौ का कितना परसेंट है, देखो मैं इस साइड लिख रहा हूँ, सोलह सौ नीचे आ जाएगा जिसका और बारह सौ आठ। अब इसको फाइनली सॉल्व कर दो, जीरो जीरो कट गया और सोलह को बारह सौ आठ से जब आप क्या करोगे डिवाइड दे दोगे तो क्या आएगा seventy five point five percent, ठीक है ना।
उसने कितने, दोनों का मतलब जो संयुक्त रूप से पूछ रहा था कंबाइंड परसेंटेज कितना आ गया, seventy five point five percent. अभी देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, एक सेना ने युद्ध में अपने टेन परसेंट पुरुषों को खो दिया, मतलब आर्मी के जवानों को खो दिया टेन परसेंट, ठीक है ना। शेष टेन परसेंट जो थे वो किसी बीमारी की वजह से मर गए, बाकी टेन परसेंट हैंडीकैप्ड हो गए, विकलांग हो गए। फिर बोल रहा है इस कारण सेना की ताकत घटकर जो ये डेटा दिख रहा है इतना बच गया। तो पूछ रहा है कि स्टार्टिंग में सेना कितनी थी, ठीक है ना, मतलब अभी जो है टोटल दस परसेंट युद्ध में मारे गए और टेन परसेंट रोग की वजह से मर गए और फिर टेन परसेंट हैंडीकैप्ड हो गए, विकलांग हो गए। उसके बाद सात लाख उनतीस हजार सैनिक बचे उनके पास, ठीक है। तो स्टार्टिंग में कितने थे, तो ये ऐसे बनेगा जैसे कि हम लोग उस विलेज में बकरी वाला क्वेश्चन बनाए थे। टोटल स्टार्टिंग में मान लो एक्स थे सेना, ठीक है ना, फिर टेन परसेंट कम हुए थे युद्ध में मारे गए तो बचे कितने, नाइन्टी परसेंट बच गए। फिर टेन परसेंट को बीमारी हुआ तो फिर कितने बचे, नाइन्टी परसेंट बचे। फिर टेन परसेंट हैंडीकैप्ड हो गए तो फिर कितने बचे, नाइन्टी परसेंट बचे। और फाइनली अभी अभी कितने बचे हुए हैं, सात लाख उनतीस हजार, ठीक है। तो ये एक दो और तीन जीरो कटा दो, सात सौ उनतीस कट गया, ठीक है। तो ये नौ से कटाओगे तो नौ आठ बहत्तर, ये इक्यासी, और ये नौ इंटू नौ क्या हो गया इक्यासी, तो ये दोनों नौ नौ कट के कट जाएंगे फाइनली। तो बचा कितना, एक्स बराबर ये तीनों सौ को मल्टीप्लाई करो और इस साइड ला दो तो छह जीरो जो होंगे इनके ऊपर दस लाख बचे। तो फाइनली हमारा answer option number B, five का आंसर क्या हो गया, बी। चलो नेक्स्ट है हमारे पास, एक दिन का कितना परसेंट थर्टी मिनट होगा, ठीक है ना। ये तीस मिनट जो है वो एक दिन का कितना प्रतिशत होता है। ये देखो यहाँ पे एक दिन में टोटल कितने मिनट का बात कर रहा है ना, तो पहले ये बताओ एक दिन में मिनट कितना होता है। तो एक दिन में ट्वेंटी फोर आवर्स और एक घंटे में कितना सिक्सटी मिनट, तो इसको मल्टीप्लाई करो तो एक दिन में वो कितने मिनट हो जाएंगे, एक हजार चार सौ चालीस मिनट हो गया, ठीक है, एक दिन में। तो चार एक हजार चार सौ चालीस मिनट का तीस मिनट कितना परसेंट हुआ, तो तीस by one four four zero into hundred, ये कटा दो, बचा हमारा तीन सौ बटा में एक सौ चौवालीस, ठीक है, तीन सौ बटा में एक सौ चौवालीस। अब इसको भी जब फाइनली कटाओगे तो आ जाएगा आपके पास पच्चीस बटा में बारह और ये बच गया हमारे पास two point zero eight three. अब ये कैलकुलेशन इतना आप कर सकते हो, तीन सौ बटा में एक सौ चौवालीस को तो कैलकुलेट कर ही सकते हो I hope, ठीक है। यहाँ पे तीन से भी कटा सकते हो, हंड्रेड बार में कट गया, ठीक है ना। ये बारह और अड़तालीस बच गया आपके पास, फिर चार के टेबल से कटाओगे तो पच्चीस, ठीक है, ये बारह, ठीक है। फाइनली हमारा आ गया पच्चीस बटा बारह। तो पच्चीस बटा बारह को जब आप डिवाइड कर दोगे तो two point zero eight three आ जाएगा, वही सब हुआ। ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, बी राइट आंसर है इसका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्या ये कि एक व्यवसायी को एक वर्ष की कमाई जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट की होती है, ठीक है, और उसको अगले वर्ष क्या होता है फोर परसेंट का कमी हो जाता है, मतलब उसको लॉस हो जाता है। फिर ये जो चीज़ है पांच बार वो क्या करता है, दोहराता है। मतलब एक व्यवसायी की एक वर्ष की कमाई पच्चीस परसेंट होती है, लेकिन अगले वर्ष वह चार परसेंट कम होता है।
इस प्रारूप को वह पांच वर्ष बाद उसकी कुल कमाई सात हजार बहत्तर हजार रुपये होगी। उसकी वर्तमान कमाई कितनी है? देखो पांच बार एक प्रोसेस को अपनाना है पांच साल तक, ठीक है ना, एक दो तीन चार पांच। पहले साल उसको पच्चीस परसेंट क्या करता है, प्रॉफिट होता है, दूसरी बार उसको चार परसेंट का लॉस होता है, फिर पच्चीस परसेंट प्रॉफिट, चार परसेंट लॉस, फिर पच्चीस परसेंट प्रॉफिट, ठीक है। तो फाइनली उसका बचता है बहत्तर हजार रुपए। तो इसमें क्या करोगे, वही चीज करोगे, एक्स इंटू प्रॉफिट वाला में ये एक सौ पच्चीस इंटू लॉस हो गया तो क्या हो जाएगा, चार परसेंट इसका माइनस कर दो सौ में तो नाइन्टी सिक्स बाई हंड्रेड। फिर अगली बार उसको पच्चीस परसेंट इसका प्रॉफिट होगा तो पच्चीस एक सौ पच्चीस बाई हंड्रेड। फिर अगले साल उसको लॉस हुआ नाइन्टी सिक्स बाई हंड्रेड और पांचवें साल उसको एक सौ पच्चीस बाई हंड्रेड करेंगे क्योंकि पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से इसको सॉल्व करो। यहाँ पे देखो पहले मान लो हमें पता नहीं था कि वर्तमान में कितने पैसे, तो एक्स पैसे हैं उसके पास। तो पहले साल पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, दूसरे साल फोर परसेंट का डिस्काउंट हुआ, फिर उसको पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट, फिर उसको फोर परसेंट का लॉस, ठीक है ना, डिस्काउंट नहीं लॉस होगा वो, ठीक है। अब इसी तरीके से पांच बार हो गया। अब फाइनली उसके पास बचा बहत्तर हजार रुपया। अब इसको आप जरा सॉल्व करना क्योंकि बड़ा खिचड़ी है, ठीक है ना। ये पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस पच्चीस छक्के सौ, फिर ये पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस पच्चीस छक्के सौ और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस पच्चीस छक्के सौ। अब ये चार के टेबल से कटेगा, चार दूनी आठ और चार छक्के सोलह और ये पच्चीस, ठीक है ना, ये चौबीस और ये पच्चीस। अब इसको जरा मैंने छोटा कर दिया, अब पूरा कटा लो, फिर जाके आपको इसका आंसर आ जाएगा चालीस हजार रुपये, ठीक है। तो स्टार्टिंग में उसकी कितनी प्रॉप कितना था उसके पास, स्टार्टिंग में कमाई कितनी थी उसकी अर्निंग, तो चालीस हजार रुपये थी, ठीक है। अब उस वाले इक्वेशन को जरा सॉल्व कर लेना, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास। क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है हमारा, आप जरा देखो यहाँ पे। एक परीक्षा में तिहत्तर परसेंट उम्मीदवार जो है मैथ के मतलब संख्यात्मक अभियोग्यता में क्या होते हैं, पास हो जाते हैं, ठीक है ना। मतलब क्वांटिटिव एप्टीट्यूड में आप यहाँ पे इंग्लिश पढ़ लेना, इसका मतलब समझ में आ जाएगा, ये वाला वो ये वाला क्वांटिटिव एप्टीट्यूड, ठीक है ना। फिर बोल रहा है कि अगर सेवेंटी परसेंट जो होता है सामान्य जागरूकता, मतलब जीए वाले में सामान्य जागरूकता मतलब जनरल अवेयरनेस, मतलब वही जीके जीएस सब मिक्स रहता है वो वाला। अब बोल रहा है सिक्सटी फोर परसेंट दोनों में उत्तीर्ण हो जाते हैं, ठीक है ना। यदि तिरसठ सौ मतलब छह हजार तीन सौ दोनों विषय में फेल हो जाते हैं तो परीक्षार्थियों की कुल संख्या कितनी थी। देखो ऐसा क्वेश्चन जब भी देगा ना ग्राफ टाइप का कि मैथ का था उसमें सेवेंटी थ्री परसेंट पास हुए, जनरल अवेयरनेस का जो था जीए का जो था उसमें सेवेंटी परसेंट पास हुए, और दोनों का ये जो पार्ट यहाँ पे जो दिख रहा है आपको क्वेश्चन उसमें दोनों मिला के कितने सेवेंटी फोर परसेंट पास हुए। मतलब तो पूछेगा जी इसका मतलब क्या हुआ कि अब हमें निकालना है कि टोटल कितने बच्चे वहां पे क्या हुए भाई। सबसे पहले ये बताओ टोटल पास कितने बचे हुए, ठीक है, क्योंकि फेल होने वाले कितने थे दोनों में तिरसठ सौ थे, ठीक है ना। तो टोटल पास होने वाले बच्चों का संख्या पहले निकालो। तो पास होने वाले कैसे निकलेंगे, सेवेंटी थ्री प्लस दोनों जो अलग अलग है उनको जोड़ो, जो कंबाइंड है सिक्स सेवेंटी सिक्सटी फोर उसको घटा दो, सेवेंटी थ्री और ये जब आप क्या करोगे इसको सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा one forty three sixty four, okay. अब इसको क्या करोगे आप माइनस कर लो, सेवेंटी नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो सेवेंटी नाइन परसेंट जो है टोटल कितने हुए पास हैं, टोटल स्टूडेंट्स में से सेवेंटी नाइन परसेंट पास हुए, तो फेल कितने हुए भाई, हंड्रेड में से सेवेंटी नाइन घटा दो तो इक्कीस परसेंट, तो फेल कितने हुए hundred minus seventy nine equal to इक्कीस, ठीक है ना। तो बोल रहा है कि दोनों में फेल होने वालों की संख्या है तिरसठ सौ, ठीक है ना। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ जरा समझना यहाँ पे। तो अगर इक्कीस परसेंट फेल होने वाले हैं और इक्कीस परसेंट का वैल्यू है तिरसठ सौ, तो इसको जब कटाओगे तो कितना तीन, तो मतलब तीन सौ। तो देखो हंड्रेड को आप तीन सौ से मल्टीप्लाई कर दो तो टोटल हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट निकल जाएंगे, मतलब इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार, ठीक है ना। टोटल यहाँ पे कितने बचे थे तो तीस हजार बचे थे, ठीक है ना। तो टोटल यहाँ पे बचे कितने थे तीस हजार। फाइनली आपका यहाँ पे आंसर आ गया और option number C right answer हो जाएगा। बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन था, अगर आप छोड़ भी देते हो उसको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये एस एस सी लेवल का क्वेश्चन है। अभी देखो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या था हमारे पास, a man spends seventy five percent of his income, मतलब एक इंसान है जो अपने व्यय का व्यय करता है सेवेंटी फाइव परसेंट, ठीक है ना, और उसकी आय, ये क्या बोल रहे हैं, उसकी आय में बीस परसेंट से वृद्धि होती है और उसके खर्चों में दस परसेंट से वृद्धि होती है, तो उसकी बचत में कितना प्रतिशत बचत बचता है, ठीक है ना, मतलब बचत में बढ़ा हुआ प्रतिशत ज्ञात करो। देखो यहाँ पर समझो दो कंडीशन दे रखा है। पहला कंडीशन में उसका इनकम मान लो सौ रुपया था, तो वो स्पेंड कितना करता था, वो स्पेंड करता था सेवेंटी फाइव रुपीज, क्योंकि सेवेंटी फाइव परसेंट कितना होगा सौ का, सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव हो जाएगा। तो सेविंग कितना करता था वो ट्वेंटी फाइव रुपीज, क्योंकि पचहत्तर रुपये जब खर्चा करेगा सौ में तो बचा कितना पच्चीस, लेकिन उसका बीस परसेंट जब इनकम इंक्रीज हो गया तो वन ट्वेंटी हो गया, ठीक है। अब देखो उसकी जो खर्च थी वो भी टेन परसेंट क्या हो गई, बढ़ गई, ठीक है। स्पेंड जो करता था वो और एक सेविंग करता था वो, तो स्पेंड उसकी जो स्पेंड करता था उतनी में क्या हो गया भाई टेन परसेंट बढ़ गई उसकी, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो सेवेंटी फाइव का टेन परसेंट इंक्रीज कर देंगे हम तो क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व कर लो। इसको सॉल्व करने के बाद आपका आ जाएगा eighty two point five percent, इतना प्रतिशत हुआ उसके स्पेंड, ठीक है ना। तो एक सौ बीस रुपए में वो eighty two point five percent खर्च कर रहा है तो बचाएगा कितना, तो एक सौ बीस माइनस eighty two point five पर घटा दो तो जितना आएगा तो उसकी सेविंग्स हो जाएगी ये, ठीक है। तो थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, तो इतना वो बचा रहा है अब, और पहले बचाता था पच्चीस रुपए और अब बचा रहा है सैंतीस पॉइंट पांच। तो बताओ पहले की अपेक्षा में अभी कितना परसेंट बढ़ाया वो अपनी बचत में, तो पहले की अपेक्षा में कैसे निकालेंगे, जितना बढ़ा होगा उतना, तो पच्चीस को माइनस कर दो, ठीक है, ये कितना हो गया बारह, मतलब पच्चीस से तुलना करेंगे अगर साढ़े बारह, ठीक है ना, तो साढ़े बारह जो है पच्चीस का कितना प्रतिशत हुआ, तो ऐसे भी तो दुगना दिख रहा है तो ये फिफ्टी परसेंट ही हो जाएगा, क्योंकि पच्चीस का आधा होता है ना ये साढ़े बारह, तो ये कितना हो गया फिफ्टी परसेंट। तो मतलब पहले की अपेक्षा सेविंग अब वो फिफ्टी परसेंट उसका बढ़ गया, ठीक है ना। तो फाइनली आंसर यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। ओके, अभी देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मीटर एक वन पॉइंट फाइव मीटर लंबी रस्सी को गलती से one point five five metre माप लिया गया था, तो बताओ त्रुटि प्रतिशत का मान बताओ, उसमें क्या एरर हुआ था। मतलब वन पॉइंट फाइव हमको मेजर करना था, बट हमने गलती से one point five five measure किया, तो कितना ज्यादा किया, जीरो पॉइंट जीरो फाइव ज्यादा मेजर किया। बोलोगे कैसे, क्योंकि आप वन पॉइंट फाइव फाइव में वन पॉइंट फाइव माइनस करो तो क्या आएगा, यही आएगा ना जीरो पॉइंट फाइव फाइव। तो जीरो पॉइंट फाइव फाइव हमने क्या किया, एक्स्ट्रा ले लिया, कितने में, वन पॉइंट फाइव में, तो ये कितना प्रतिशत हुआ, zero point zero five by one point five into hundred कर दो। अब ये पॉइंट के बाद देखो कितना डबल अंक है और ये डबल जीरो, तो फाइनली हमारा पांच हो जाएगा मल्टीप्लाई होके, तो वन पॉइंट फाइव। तो नीचे एक पॉइंट है तो ऊपर हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाला पॉइंट हट जाएगा, तो क्या हो जाएगा ये पंद्रह बन जाएगा, ठीक है। तो पचास बटा में पंद्रह। अब इसको आप क्या कर सकते हो, ये पाँच दस पंती पंद्रह, दस बटा तीन परसेंट, दस बटा तीन को आप क्या लिख सकते हो, और ये लिख सकते हो ऑप्शन नंबर सी में, जो फ्रैक्शन में चेंज करोगे तो तीन पूर्णांक एक बटा तीन, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। और यहाँ तक उम्मीद है कि दस में से कम से कम आपने आठ तो क्वेश्चन सही कर ही लिए होंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पे आती है लास्ट क्वेश्चन जो हमने पूछा था आपसे, ठीक है ना, भारत का सबसे चौड़ी नदी कौन सी है। देखो भाई जब भी चौड़ी नदी पूछेगा तो आपको आंसर करना है ब्रह्मपुत्र, ठीक है। ये जो है चौड़ा ज्यादा होता है, ठीक है ना, ये नदी जो है चौड़ी होती है। और ज्यादा लंबी नदी जब पूछेगा तो आपको आंसर करना है गंगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे पूछ रहा है क्या सबसे चौड़ी नदी, तो आपको ब्रह्मपुत्र को आंसर करना था। लंबी नदी पूछता है तो गंगा, ठीक है ना। चलो और और क्या, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो को लाइक करके कमेंट करके जरूर बताना कि टोटल कितने क्वेश्चंस का आपने आंसर सही किया, ठीक है। Good bye.